तो हेलो दोस्तों, तो ये मेरा QNA Video है इन दो वीडियो के ऊपर। एंड अगर आपने मेरी ये वाली वीडियो नहीं देखी हो तो आप पहले वो जाके देख सकते हो। तो ये वीडियो के रिलेटेड मुझे जितने भी क्वेश्चन आए थे उनमें से मैंने कॉमन कॉमन क्वेश्चन को निकाल लिया है एंड उन सब क्वेश्चंस का आंसर मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो अगर आपके भी कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर आपको जल्द से जल्द दे दूँगा। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। चल बीड़ी, एक एक क्वेश्चन पूछ।
ठीक है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, योक सैक एब्सॉर्ब करने के लिए कितने दिन लगते हैं? बीडी।
ओके तो देख, योक सैक एब्जॉर्ब करने की स्पीड हर एक टर्टल की अलग अलग होती है। फिर भी अगर मैं मेरे एक्सपीरियंस से बताऊँ तो चार से पाँच दिन लगते हैं। हाँ वैसे और एक चीज़, जब टर्टल नेचुरल हैबिटेट में होता है तो वो वहाँ पे जब तक वो पूरा योक सैक एब्जॉर्ब नहीं हो जाता तब तक वो अंडे के अंदर ही रहता है। तो वैसे मेरे यहाँ पे मैं थो, थोड़ा सा हाथ लगाता था, डिस्टर्ब करता था, इसलिए वो उनको वो प्लेस अनसिक्योर फील होती थी, इसलिए वो थोड़ा जल्दी बाहर आ गए। इस वजह से आपने मेरे पुराने वीडियो में देखा होगा कि वो टर्टल का योक सैक बहुत ही ज़्यादा बड़ा था। तो अभी बहुत सारे लोग ये भी पूछेंगे कि ये उनके लिए सेफ़ होता है या नहीं, तो उनके लिए मैं बता दूँ, नहीं, ये उनके लिए बिल्कुल सेफ़ नहीं है, क्योंकि उनको अगर उनकी योक सैक को अगर ज़रा सा भी धक्का लगा तो उनको वो दर्द फील होता है। एंड अगर गलती से भी उनका योक सैक डैमेज हो गया तो वो नहीं बच सकते, उनकी तुरंत मौत हो जाएगी। क्योंकि आपको मैं बता दूँ, मेरा दो टर्टल्स का एक्सपीरियंस है जिन जिनका योक सैक डैमेज होके वो मर गए। पर मुझे उनकी केयर करने का एक्सपीरियंस है, उनको कैसा रखना है ये पता है, इसलिए मैंने वो रिस्क ले ली। वैसे मैं भी नहीं चाहता था कि वो इतना जल्दी बाहर आए।
तो हमारा दूसरा सवाल है, इनमें से मेल टर्टल कैसे पहचाने एंड फीमेल टर्टल कैसे पहचाने, ये कैसे पहचाने? बीडी।
ओके तो पहले मुझे ये बताओ, ये बकवास सवाल पूछा किसने? अरे भाई वो अभी अभी अंडे से बाहर निकले हैं, उनको उनका शेप तो गेन करने दो। एंड देखो भाई, मैं सीधा सीधा बता देता हूँ, जब तक इनमें मैच्योरिटी नहीं आती तब तक इनमें क्या किसी भी जानवर में मैच्योरिटी आने तक उनमें मेल फीमेल बताना बहुत मुश्किल होता है। चल नेक्स्ट क्वेश्चन बोल।
तो हमारा तीसरा सवाल है, ये अंडे हैच होने के लिए कितने दिन लगते हैं? बीडी।
तो इसका जवाब मैं एक्यूरेट तो नहीं दे पाऊँगा, पर इतना आप समझ लो कि टर्टल के जो हैचिंग रेट होता है, टर्टल के एग्स का जो हैचिंग रेट होता है वो टेम्परेचर पर डिपेंड होता है। एंड जैसे जैसे जगह बदलती है वैसे वैसे टेम्परेचर भी बदलता है। इस वजह से अलग अलग कंट्री में अलग अलग मतलब टाइम लिमिट है। तो मेरे यहाँ मतलब मैं इंक्यूबेटर का वो यूज़ करता हूँ, इसलिए मेरे यहाँ वो लगभग दो या ढाई महीने में निकल जाते हैं। एंड अगर हम गूगल की माने तो तीन से चार महीने लगते हैं। वै वैसे ये स्पीसीज़ के ऊपर भी डिपेंड है कि आपके टर्टल की स्पीसीज़ कौन सी है।
ओके, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है।
यार बीडी एक मिनट यार, ये पीछे बैकग्राउंड में कितना एक ही वीडियो कितनी बार रिवाइंड हो रहा है, थोड़ा बदल देना।
सॉरी, वो क्वेश्चन पूछने के चक्कर में याद नहीं रहा बीड़ी। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप अलग अलग अंडों पे अलग अलग सिंबल क्यों बनाते हो बीड़ी?
तो अंडों के ऊपर सिंबल बनाने की मतलब मेरी एक बहुत लंबी स्टोरी है, तो वो मैं आपको कभी और बताऊंगा। फ़िलहाल मैं आपको इतना ही बता दूं कि उससे मुझे बहुत ज़्यादा आसानी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज़।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हैंड हैचिंग क्या होता है एंड ये हार्मफुल है तो आप क्यों कर रहे थे बीड़ी?
हाँ, ये एक अच्छा क्वेश्चन है। तो यस, ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। तो ये मतलब जो हैंड हैचिंग होता है तो वो अंडे के साथ ऐसा कभी भी नहीं कर सकते। मतलब कभी भी मुंह उठाया और हाथ से अंडा फोड़ के बच्चा बाहर निकाल दिया, ऐसा हम नहीं कर सकते। तो इसको मतलब बहुत बार मतलब मैं इसको तो करता ही नहीं हूँ, पर बहुत बार कैसा होता है, अंडे के अंदर का जो बच्चा होता है वो थोड़ा सा कमज़ोर पैदा होता है, तो इस वजह से वो अंडे को हैच नहीं कर पाता एंड अंदर के अंदर ही दम घुट के मर जाता है। तो उससे अच्छा हम उसको मतलब हैंड हैचिंग से उसको बाहर निकालें। तो और एक चीज़, बहुत से लोग समझते होंगे कि हैंड हैचिंग मतलब हाथ से अंडा फोड़ दिया और बच्चा बाहर निकाल दिया, तो ऐसा नहीं होता। इसके लिए भी मतलब बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, बहुत अलग-अलग मेथड होती है, तो हम ऐसे डायरेक्टली उसको फोड़ के निकाल नहीं सकते। तो इसके ऊपर मैं जल्दी ही एक नया वीडियो लाऊंगा, तो वहाँ मैं आपको प्रॉपरली गाइडेंस करूँगा कि हैंड हैचिंग करते कैसे है और कब करते हैं, तो वो वीडियो ज़रूर चेकआउट करें।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how to care baby turtle, baby turtle की केयर कैसे करें बीड़ी?
तो देख भाई, वो टॉपिक अगर मैं यहाँ कवर करने बैठूँगा तो ये वीडियो 20-30 मिनट की हो जाएंगी और बाद में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, तो इसलिए मैं उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ, तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके आप देख लो। Next question.
Baby turtles को खाने के लिए क्या दे रहे हो बीड़ी?
हाँ, ये सवाल मुझसे मतलब पाँच छः लोगों ने पूछा था, तो उनके लिए मैं बता दूँ, फ़िलहाल आज सातवां दिन है एंड वो जब तक उनका योक सैक एब्जॉर्ब नहीं होता तब तक वो कुछ भी नहीं खाते। तो इनका योक सैक अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो गया था, मतलब दो दो कछुए का अच्छी तरीके से मतलब पूरा एब्जॉर्ब हो गया था। तो मुझे लगा कि ये आज से मतलब शायद खाएंगे, तो इसीलिए मैंने ट्रायल के लिए थोड़ा सा डाला था, तो फिर भी उन्होंने नहीं खाया, मतलब डाला वो वेस्ट हो गया, उन्होंने खाया ही नहीं। तो फ़िलहाल मतलब मैं इस उम्र के टर्टल के लिए ट्यूबेक्स वॉर्म ही खिलाता हूँ एंड बाद में जैसे जैसे ये बड़े होते हैं बाद में मैं फूड में थोड़े से बदलाव करता हूँ। तो ये बदलाव मैं क्या करता हूँ एंड कब करता हूँ, ये टॉपिक भी मैं how to care turtle इस वीडियो में कवर कर दूँगा, don't worry. Next question.
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खराब एंड अनफर्टाइल अंडों का क्या किया बीड़ी?
तो मेरे जो दो अनफर्टाइल एग थे तो उनको तो मैंने अभी इंक्यूबेटर में रखा हुआ है। तो क्यों? क्योंकि इंक्यूबेटर में उनका बहुत ज़्यादा मेन रोल है। एंड रही बात इन मतलब फर्टाइल अंडों की, तो ये वैसे तो फर्टाइल थे पर मतलब मुझे टाइम पर इंक्यूबेटर नहीं मिला था, इस वजह से वो मर गए थे। तो चलो अब मैं इनको भी मतलब फोड़ के आपको दिखाता हूँ इनने मतलब कैसा कैसा है, बच्चा कितना बना था क्या नहीं था। तो आप देख सकते हो कि इसके अंदर का योक योल्क पूरा सख्त हो चुका है, मतलब एकदम रबर की तरह। एंड ओके, तो आप ये योक सैक में ये लाल कलर की चीज़ देख पा रहे होगे, तो बेसिकली यही जाइगोट है, मतलब यही आगे जाके बच्चा बनना बनने वाला था, पर अफसोस की अफसोस ये मतलब पहले ही मर गया। तो इसको मैं अभी साइड में रख देता हूँ। एंड ये दूसरा अंडा है, तो ये भी तभी मर गया था, तो इसका तो मतलब नेक्स्ट लेवल हालत हो गई है। तो इसमें बहुत सारे कीड़े हो गए हैं, तो ये कीड़ों ने अंदर से इसको पूरा खा लिया है। तो इसमें मतलब वो कुछ भी नहीं बाकी रह रह गया है, आप देख सकते हो। इसको ये पूरा खोखला कर दिया है इन कीड़ों ने। तो इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। वैसे तीसरे अंडे की भी वही हालत है, इसमें भी कीड़े हो गए थे, तो मैंने वो हटा दिए थे, पर देखते हैं इसमें भी। तो आप देख देख सकते हो कि इसकी भी सेम हालत है।
ओके, तो इसके साथ ही वो फूटे हुए अंडे का क्या किया बीड़ी?
तो देखो भाई, इस बारे में बस मैं इतना ही कहूँगा कि उस पर मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ एंड अगर वो सक्सेसफुल रही तो मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो लाऊंगा, नहीं तो नहीं रही तो भी लाऊंगा। पर इतना ज़रूर है कि मैं उस पर ट्रीटमेंट कर रहा हूँ एंड मैंने उसको फेंक नहीं दिया। Next question.
बेबी टर्टल को उनके मॉम डैड के साथ कंपेयर करो बीड़ी।
ओके, तो ये बेबी टर्टल के मॉम डैड है, तो आप ही इनको मतलब कंपेयर कर सकते हो। तो देखो कितने मतलब कितने ज़्यादा बड़े हैं। ओके, तो बोनस के लिए मैं और एक आपको चीज़ दिखा देता हूँ। तो ये इसका बड़ा भाई है, मतलब इनका बड़ा भाई है एंड इसकी उम्र दो साल है। तो आप इससे भी कंपेयर कर सकते हो। तो <laughs> वैसे तो ये मतलब आपको बहुत बड़ा लग रहा होगा, पर ये मतलब आप मेरे हाथ से पहचान सकते हो कि ये कितना छोटा है। तो हाँ, इसकी उम्र दो साल है एंड हाँ, मैं इसमें बता सकता हूँ मेल फीमेल कैसे पहचाने, पर इतने छोटे टर्टल्स में मैं नहीं पहचान सकता। तो नेक्स्ट क्वेश्चन।
ओके, तो आज के लिए बस इतना ही था। एंड अगर आपके भी कोई क्वेश्चंस हो तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, आपको आपका जवाब जल्दी ही मिल जाएगा बीड़ी। तो आज के लिए बस इतना ही। हम मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक पर। तब तक के लिए Thanks For Watching बीड़ी।